अगर आपने यूपी पॉलिटेक्निक एंट्रेंस एग्ज़ाम 2021 के लिए अप्लाई किया था और एग्ज़ाम दिया हुआ है तो ये वीडियो आप सभी लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एंड तक जरूर देखिएगा। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे इंस्टीट्यूट्स के बारे में, संस्थानों के बारे में, पॉलिटेक्निक से रिलेटेड, ठीक है। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो अगर आपको जानना है कि कौन सा इंस्टीट्यूट किस ज़िले में है और सरकारी है या प्राइवेट है या एडेड है, तो आप बिल्कुल सही वीडियो पर आ गए हैं। तो इसके लिए हमने खोल लिया है अपने सामने क्रोम ब्राउज़र। इसमें आपको सर्च बॉक्स पर जाकर जाना है और वहाँ टाइप करना है बी टी यू पी। क्या करना type B T E U P search करना है। इसके बाद देखिए हमने सर्च कर लिया है और यहाँ पर क्लिक कर देते हैं। अब आप सभी के सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। इसके लिए आप जो ये पहला वाला है board of technical education Uttar Pradesh, आपको इसी पर क्लिक कर देना है। तो चलिए हम इसी पर क्लिक कर देते हैं। आप देखते हैं आप सभी के सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस खुल करके आएगा। यह इंटरफेस आपके काम का नहीं है, आप इस पर क्या करेंगे, क्लोज कर देंगे। क्लोज करने के बाद आप सभी के सामने इस तरीके का इंटरफेस खुलेगा। यूपी Government का ये लोगो आपको दिखेगा, board of technical education Uttar Pradesh, आपका स्वच्छ भारत ये दिखाई दे रहा है और इसी वेबसाइट पर आपको आना है। जब आप नीचे स्क्रॉल करते हुए आएंगे तो आपको देखिए यहाँ होम, अबाउट अस और इंस्टीट्यूट जो तीसरे नंबर पर है, इसी पर आपको क्लिक करना है। यहीं पर आपको इंस्टीट्यूट्स के बारे में जानकारी मिलेगी। तो चलिए हम इंस्टीट्यूट पर क्लिक कर देते हैं। हमने कर दिया है क्लिक और हमारे सामने कुछ इंटरफेस खुलेंगे अभी, ठीक है। देखिए इस तरीके का इंटरफेस हमारे सामने खुल करके आ गया है। अब देखिए यहाँ पर सभी इंस्टीट्यूट्स के बारे में दिया गया है, जितने सारे इंस्टीट्यूट्स हैं पॉलिटेक्निक में सबके बारे में दिया गया है, ठीक है। तो हमको किस तरीके से सर्च करना है अपने ज़िले का कि हमारे ज़िले में कोई है या नहीं है। तो चलिए देखिए आपको यहाँ पहली जो ऑप्शन मिलेगा ये आपका इंस्टीट्यूट टाइप का मिलेगा कि आपका Government है, प्राइवेट है या एडेड है। Then उसके बाद आपको डिस्ट्रिक्ट चूज़ करना होगा, आपका कौन सा जिला है, देवरिया, महाराजगंज या जो भी जिला हो। उसके बाद में ब्रांचेज ऑफर्ड, ठीक है, आपको जिस ब्रांच के लिए सर्च करना है उसको आपको यहाँ पर टाइप कर देना है। तो चलिए हम एक एग्जाम्पल के तौर पर आपको दिखाते हैं। ऑल इंस्टीट्यूट टाइप में हम सेलेक्ट कर लेते हैं Government, हमने कर लिया। ऑल डिस्ट्रिक्ट में हम क्या सेलेक्ट करेंगे, हमने ऑल डिस्ट्रिक्ट में कर लेना है लखनऊ सेलेक्ट। आपको लखनऊ का हम दिखा रहे हैं, आप इसी तरीके से और भी कर सकते हैं। देखिए लखनऊ हमने सेलेक्ट कर लिया है। अब ब्रांचेज ऑफर्ड में हम क्या करेंगे, हमको फार्मेसी का चाहिए, डिप्लोमा इन फार्मेसी, ठीक है। तो डिप्लोमा इन फार्मेसी के लिए हम देखिए सेलेक्ट कर लिए हैं। देखते हैं नीचे देखिए diploma in journalism, diploma in pharmacy आपको 214 नंबर पर दिखेगा, इस पर आपको क्लिक करने ला, कर लेना है। देखिए इंस्टीट्यूट टाइप हमने कर दिया Government, डिस्ट्रिक्ट हमने कर दिया लखनऊ, ब्रांचेज ऑफर्ड हमने कर दिया डिप्लोमा इन फार्मेसी। अब अगर लखनऊ में कोई सरकारी कॉलेज होगा डिप्लोमा इन फार्मेसी का तो हमारे सामने यहाँ पर जो है ये जो नीचे आप देख रहे हैं यहाँ पर खुल करके आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए हम इस पर सर्च पर क्लिक करते हैं। हमने सर्च पर कर दिया है क्लिक। अब देखते हैं किस तरीके से इंटरफेस हमारे सामने खुल करके आता है। देखिए यहाँ दे रहा है नो रिकॉर्ड फाउंड, इसका मतलब ये हुआ कि लखनऊ जिले में Government फार्मेसी कॉलेज नहीं है। अब आइए हम आपको किसी अन्य जिले का सर्च करके दिखाते हैं। जैसे यहाँ हमने लखनऊ सेलेक्ट किया है, यहाँ पर हम जौनपुर का चलिए या लखीमपुर खीरी का ही सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद सर्च पर क्लिक कर देते हैं तो लखीमपुर खीरी जिले में government college है, आप सभी के सामने आप देख सकते हैं। बाईस सौ पंद्रह है इसका इंस्टीट्यूट कोड और नाम है Government पॉलिटेक्निक लखीमपुर खीरी है। अब यहाँ पर हम क्लिक करेंगे व्यू डिटेल्स पर। जब आप व्यू डिटेल्स पर क्लिक कर देंगे तो आपको सीट्स पता चल जाएगा, ठीक है, और जो अदर इन्फॉर्मेशन है वो आपको पता चल जाएगा। तो चलिए हमने कर दिया है व्यू डिटेल्स पर क्लिक। अब हमारे सामने ये थोड़ा सा प्रोसेस लेगा नेटवर्क, ठीक है, खुलेगा। उसके बाद देखिए सारी कुछ जो जानकारी होती है वो सब हमारे सामने खुल करके आ गया है, ठीक है। देखिए इंस्टीट्यूट का डिटेल दिया है ये आप सभी के सामने कि ये Government है, वेबसाइट इसकी दी गई है, मोबाइल नंबर दिया गया है, आप कुछ इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो देख सकते हैं, और एड्रेस आपको दिया गया है, उसके बाद पिन कोड दिया गया है। तो ये तो खैर एड्रेस रिलेटेड है। अब हमारे लिए जो क्या है ब्रांचेस की डिटेल देखिए, इस कॉलेज में कौन-कौन से ब्रांच हैं, ठीक है। तो देखिए 214 ब्रांच का कोड है, ये डिप्लोमा इन फार्मेसी, इसके लिए 44 सीटें उपलब्ध हैं। यानी कितनी सीटें उपलब्ध हैं Government की लखीमपुर खीरी में, 44 सीट्स उपलब्ध हैं, ठीक है। तो हमारे पास डिप्लोमा इन फार्मेसी का हमने सर्च किया था और 44 सीट है। डिप्लोमा इन पेन टेक्नोलॉजी है, diploma in plastic mould technology है, केमिकल इंजीनियरिंग है और केमिकल टेक्नोलॉजी भी है, ठीक है, जो कि ग्रुप ई वन और ई टू के अंतर्गत नहीं आता है। ई वन और ई टू के अंतर्गत सिर्फ डिप्लोमा इन फार्मेसी आता है और इसमें 44 सीटें हैं। इसी तरीके से चलिए हम बैक पर क्लिक करके किसी और जिले का आपको सर्च करके दिखाते हैं किसी अन्य इंस्टीट्यूट के बारे में। अब देखिए जैसे हमने यहाँ Government सेलेक्ट किया था तो हम यहाँ पर एडेड भी लखनऊ में नहीं है, ये हमको पता है, और प्राइवेट है। चलिए हम आपको एडेड भी सर्च करके दिखा देते हैं। तो अगर होगा तो शो होगा, अगर नहीं होगा, देखिए यहाँ पर नहीं है aided college लखनऊ में, तो ये नो रिकॉर्ड फाउंड बता रहा है। अब इसके बाद आइए हम आपको प्राइवेट लखनऊ का सर्च करके दिखाते हैं। हमने क्लिक कर दिया है प्राइवेट पर, ये जिला हमने लखनऊ चलिए कर लेते हैं, ठीक है, क्योंकि लखीमपुर खीरी का हमने सर्च किया था, ठीक है। चलिए अब हम यहाँ पर लखनऊ सेलेक्ट कर लिए हैं। कोर्स हम अपना डिप्लोमा इन फार्मेसी ही रहने देते हैं। चलिए कर देते हैं सर्च पर क्लिक। अब हमारे सामने जो डिटेल्स होगा होंगे वो सभी खुल करके आएंगे। तो आप देख सकते हैं कि लखनऊ में डिप्लोमा इन फार्मेसी की कितने सारे इंस्टीट्यूट्स हैं, ठीक है। आप सभी यहाँ देख सकते हैं, कम से कम देखिए कम से कम सैंतालीस इंस्टीट्यूट हैं आपके डिप्लोमा इन फार्मेसी के। तो आपको जिस भी कॉलेज की चाहिए, चलिए हम पहले कॉलेज का डिटेल्स आपको बताते हैं कि कितनी सीटें हैं इसमें, ठीक है। तो देखिए पहला कॉलेज आप सभी के सामने आ गया है, डिप्लोमा इन फार्मेसी है ब्रांच का नाम। टोटल सीट 66, इसमें छाछठ सीट है। कितना है? 66 सीट है। और लगभग जितने भी private college हैं उन सभी में छाछठ सीट है। तो प्रिय विद्यार्थियों, आप सभी लोग इस तरीके से इंस्टीट्यूट के बारे में देख सकते हैं, अपने हर जिले के बारे में देख सकते हैं। आपका कौन सा जिला है हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और आपने एंट्रेंस एग्जाम दिया है या नहीं दिया है ये भी हमें कमेंट करके बताइएगा। और एक चीज़ हम आपको और बताना चाहते हैं कि जो लोग ये कह रहे हैं कि क्वेश्चन नहीं फंसा है, क्या कह रहे हैं कि क्वेश्चन नहीं फंसा है, भैया वो सभी लोग रट्टा वाले बच्चे थे, ठीक है, उनका कॉन्सेप्ट ही क्लियर नहीं था। और कई सारे स्टूडेंट्स का कमेंट आया है कि सर पढ़ाया हुआ आया है, उनका कॉन्सेप्ट जो है वो कैसा था, कॉन्सेप्ट सभी के क्लियर थे, इसलिए उन सभी के पेपर जो है बहुत ही अच्छे हुए हैं। तो रटने की आदत छोड़ दीजिए और कॉन्सेप्ट को क्लियर करने की कोशिश कीजिए। आप सभी लोगों ने यहाँ तक वीडियो देखा तो उसके लिए आप सभी लोगों को धन्यवाद, ठीक है। और कहीं ना कहीं ये चैनल आपके लिए हेल्पफुल है। अगर आपको लगता है counselling आदि से रिलेटेड जानकारी हमारे चैनल पर आएंगी तो आप चैनल को क्या करेंगे, चैनल को क्या कर देंगे, सब्सक्राइब कर देंगे लाल कलर के बटन को दबा करके, और बेल आइकॉन को जरूर ऑल पर प्रेस कर दीजिएगा, नहीं तो आपके चैनल सब्सक्राइब करने का कोई भी फायदा आपको नहीं मिलेगा। मिलते हैं किसी अन्य नॉलेजफुल वीडियो में। जय हिंद।